गुड मोनिंग विद्याती मित्रो दोर अन्नो विग्नेन विशे नी अंदर चेप्टर नाठ गती नी अंदर आजे आपणे वेग विशे वात करवानी छे मित्रो वेग ए सदीस रासी छे केम कारण के वेग ने दर्शावा माटे दिशानी जरूर पडे छे वेग ए सदीस रासी छेने वेग ने दर्शावा माटे दिशानी जरूर पडे छे तो जेने दर्शावा माटे मुल्यनी साथे साथे दिशानी पन जरूर पडे तेने आपणे सदीस रासी तरीके ओड़ खीशू जेम के वेग सदिस रासी औने अदिस रासी दों ख्याल तमारी पाठ्य पुस्तक मा नथी परन्तु एना विशेनी जानकारी मेडवी जरूरी छे ज्यारे जड़प ए अदिस रासी छे सामाटे ते अदिस रासी छे कारण के एने दर्शामा माटे दिसानी जरूर पड़ती नथी तो जेने दर्शामा माटे दिशानी जरूर पड़े तेने सदिसरासी केवाई अने जेने दर्शामा माटे दिशानी जरूर न पड़े तेने अदिसरासी केवाई तो सदीस रासी नूँ उदाहरण आपणे लई शक्ये वेग बराबर ज़ने झडब एंदीस रासी नूँ उदाहरण कहाई बराबर तो आछ थाई वात सदीस रासी अने अदीस रासी नी हवे आपणे जो ये के वेग इटले शुँ तो गतिमान पदार थे एकम समय मा करेला स्थानांतर ने वेग कहे छे गतिमान पदार थे एकम समय मा करेला स्थानांतर ने सुखे मामा आवे छे वेग गतिमान पदार थे एकम समय मा करेला स्थानांतर ने वेग कहे छे अहिया वेग नूसुत्र छे कि वेग वी बराबर स्थानांतर ना चेद मा समय बराबर S ना चेद मा T तियार पाची अहिया एना एक कम लखेला छे मिटर प्रती सेकेन अथवा तो MS मैनस एक गात अथवा किलोमीटर प्रती कलाग किलोमीटर कलाग नी मैनस एक गात वेगनी दिशा स्थानांतर्नी दिशा होई छे वेगनी दिशा कई दिशा होई छे स्थानांतर्नी दिशा होई छे बराबर छे के वेगनी दिशा हमेसा स्थानांतर्नी दिशा होई छे एटले के वेग नी दीशा स्तानांत नी दिशा माज होई छे तियार पची पदार्थनो वेग अचड अथवा चलित होई शके छे पदार्थनो वेग अचड अथवा चलित होई शके छे एले के पदार्थनो वेग एक सरक होई शके छे अथवातों बदलातों रहतों होई छे, क्यारे बदलातों रहतों होई छे, तो आपने जो ये के पदार्थनों वेग त्रोन रिते बदलाई शके छे, लेक तो जड़प बदलावा थी बदलाई शके छे, बराबा छे एक तो जड़प बदलावा थी त्यार पची गतीनी दिशा बढ़लावा थी अने गतीनी दिशा औने जड़प बनने बढ़लावा थी बढ़लाई शके छे तियार पची आपणी आगड जोईए हवे आपणी वाद करिए सरेराश वेग निके सरेरास वेग इटले शु来了 प्रारंबिक वेग वत्ता अंतिम वेग चेहिदमा बे इटले की वी एवी बराबर यू प्लस वी ना चेहिदमा बे चे वी एवी एले वी एवरेज एले के सरेरास वेग ने आपरे सांकेतिक भाषा मा वी एवी वड़े दर्शावी शके प्रारंबिक वेग ने आपरे यू वड़े दर्शावी शके अंतिम वेग ने आपरे स्मॉल वी वड़े दर्शावी शके एले वी एवी बराबर यू प्लस वी ना छेद मा बे तो आथ है सरेरास वेग नी वात बराब के सरेरास वेग बराबर प्रहरंभी वेग वत्ता अंतीम वेग छेद मा बे हवे आपने आगर जोई है नियमित जड़प और नियमित जड़प इटले शू तो नियमित जड़प गती करता पदार्थनी जड़प अच्छड होई छे हम्मेसा नियमीत गती करता पदातनी जड़प के भी होई चे अचड़ोई चे जे पदा नियमीत गती करतो होई यह नियमीत गती करता पदातनी जड़प हम्मेसा अचड़ोई कें कारण के अंतर आई सर्खू कापे आने समय आई सर्खोजले तो सर्खा समय गाडा मा सर्खू अंतर ते कापतो हो यां तो नियमीत जड़प इंटले नियमीत गतिकता पदार्थ नी जड़प हम चड़ होई च यह ने ते सरखा समेगाडा में हम चासर्खु अंतर कापतो होई त्यारपची जो यह नियमीत वेग। तो नियमीत वेग इतले सुखत, जो कोई पदार्थ नोवेग समय नी साथे अचड जडवाई रेतो होई, जो कोई पदार्थ नोवेग समय नी साथे अचड जडवाई रेतो होई, तो ते पदार्थ नियमीत वेग थी अचड अथवा, अचड जडवेग थी गती करे छे तेम के वाई चो कोई पदाद नुवेग समय नी साथ अचड रहतो होय बदलातो नो होय समय नी साथ जड़वाई रहतो होय तो ते पदाद नियमीत वैग थी अथो अचड वैग थी गती करे छी ते छळब Captain No variables 9 अप इचले सूं अब्रेटाओ अपने नियमिंत वीग तरीक होड़करीह तो आजे आपने नियमित जड़प अने नियमित वेगनी वाद करी तता वेग विशे आपने वाद करी आनों आपने अभ्यास करी सु तता लेखन कारिय अपन करी सु आबार